सुनिए सद्गुरु डिस्कॉसिस कारवा 2.0 पर लंबे समय के बाद गाया था अब बात ये थी कि 1957 के अराउंड किशोरदा मधुबाला जी के हेल्थ के कारण काफी व्यस्त थे और अपने रिकॉर्डिंग्स को टाइम ही नहीं दे पा रहे थे इसी दोरान रफी सहाब और देव सहाब का अच्छा चलनने लगा लेकिन देव स क्यों बताओंगे आपको आज के शो में आगे लेकिन फिलहाल शुरू करते हैं तीन देवियां फिल्म से आज का प्लाटिनम सॉंग अफ ते देव जब किशोर्दा और देवानन सहाब सचिन्दा से मिलने गए तब सचिन्दा ने किशोर्दा से गले लगा कर कहा कि तुम इतने दिनों से क्यों नहीं आए थे चलो रिहर्सल स्टार्ट करते हैं हमें गाना रिकॉर्ड करने जा रहे हैं उस समय स्टी बर्मन जी तीन देवियां फिल्म के लिए खुआब हो तुम या कोई हकीकत सॉंग को ही कंपोज कर रहे थे और सचिंदा ने किशोर्दा को कह दिया कि ये गाना तुम ही गाओगे and after a long time किशोर्दा सचिंदा के लिए गा रहे थे किशोर्दा ने ये गाना इतनी खुबसूर्ती से गाया था कि उन्होंने स्टूडियो में सबका दिल जीत लिया तब दादा ने किशोर्दा के फोर हेट पर किस किया और कहा कि यही तो बात को यही तो फीलिंग को हम बहुत मिस कर रहे थे घड़कनों ने सुनी एक सदा पाव की और दिल पे लहराई आचल की धाव दी और दिल पे लहराई आचल की धाव जी आवो तुम या कोई हकीतत कौन वो तुम बतलाओ ओ तेर से कितनी दूर धड़ी हो और रेबा जाओ ये गाना किशोर दा के लिए किसी अचीवमेंट से कम नहीं था जहां पर वो बैक ग्राउंड में बगैर किसी मुजिकल इंस्टूमेंट के लाइन्स काते हैं उनकी voice एकदब magical sound करती है और आज के time में जहां auto-tune जादा use किया जाता है इस हिसाब से तो impossible है कि कोई भी किशोरदा जैसा aura create कर पाए बैसे इस गाने की खास बात ये है कि इस गाने की शुरुआत होती है पहले अंत्रे की tune से और बात में मुखडा tune को लिया जाता है ख्वाब हो तुम या कोई हकीकत line के साथ काफी कम songs ऐसे हैं Bollywood में जोड़के चल देती हो कितने अफसाने जोड़के तो ये था आज का platinum song of today ख्वाब हो तुम या कोई हकीकत मैं हूँ रुची आपके साथ तीन देविया फिल्म में एक कश्मीर सीक्वेंस था जहां पर देवानन्द और सिमी जी एक मुशायरा अटेंट करते हैं और पता है ये मुशायरे की सेटिंग बॉम्बे के महभूब स्टूडियोज में की गई थी वैसे इंट्रेस्टिंगली इस फिल्म की शूटिंग के दौरान सिमी जी मंसूर अली खा सहाब को डेट कर रही थी जो कि उस समय इंडियन क्रिकेट टीम के कैप्टन थे और जब कभी भी वो सेट्स पर सिमी जी से मिलने के लिए आते थे तब उनके फैन्स फिल्म के सेट्स पर घुस जाते थे और कभी-कभी तो शूटिंग में भी दिख करता जाती थी बैसे आज का प्लाटनुम सॉंग अफ टी डे एक रोमैंटिक सॉंग है तेरे घर के सामने एक घर बनाऊंगा तेरे घर के सामने घर का बनाना कोई आसान काम नहीं दिल में वफाएं हो तो तूफा की नारा है विजली हमारे लिए प्यार का इशारा है तन मन लुटाऊंगा तेरे घर के सामने दुनिया बसाऊंगा तेरे घर के सामने एक घर बनाऊंगा तेरे घर के सामने कहते हैं प्यार जिसे दर्या है आग का या फिर नशा है कोई जीवन के राग का दिल में जो प्यार हो तो आग भी फूल है सची लगन जो हो तो परबत भी धूल है तारे सजाऊंगा तेरे घर के सामने दुनिया बसाऊंगा तेरे घर के सामने एक घर बनाऊंगा तेरे घर के सामने कोटों भरे हैं लेकिन चाहत के रास पे तुम क्या करोगे देखे उल्फत के वास पे उल्फत में ताज छूटे ये भी तुम्हें याद होगा मैं भी कुछ बनाऊंगा तेरे घर के सामने देखे दुनिया बसाऊंगा तेरे घर के सामने एक घर बनाऊंगा तेरे घर के सामने दुनिया बसाऊंगा तेरे घर के सामने एक घर बनाऊंगा तेरे घर के सामने आज का प्लाटनुम सॉंग अफ दे डे बना हुआ है तीन देवियां फिम से ख्वाब हो तुम या कोई हकीकत मैं हुरुची आपके साथ यह फिल्म सिमी ग्रेवाल जी और कलपना मोहन जी की पहली मेजर फिल्म थी लेकिन सिमी जी को लगता था कि फिल्म इसलिए ब्लॉक्बस्टर नहीं हुई क्यूंकि उसे ब्लाक और वाइट में शूट किया गया था वो भी तब जब फिल्म में कलर में बनती थी और्सब्स अक्या आप जानते हैं फिल्म में डिरेक्टर का क्रेडिट अमर्जीट jी को दिया गया था क्यूंकि देव साहब को डिरेक्शन करना था लेकिन वो शौर नहीं थे about how this film would be behind the camera इसलिए direction तो उन्हों नहीं किया था लेकिन credit producer अमरजीत जी को दिया गया था वेल गाने उनसे जुड़ी यादे और किसे आपको मैं सुनाती रहूंगी लेकिन फिलाल चलते हैं अगले खुबसूरत गाने की ओर लेकिन जुबसूरत जलते हैं तो नहीं मैंसे लुबसूरत जजा थेकिन की जुबसूरत वा थाहुंगी इसलिए भर हुआएशी की और कर देखकिन खुबसुबसुबसूरत गलते हैं लेकिन फिली गिरा के आप खुद बिचली से दर गए हम सादगी पे आप की लिल्ला हमर गए है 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 दिल तेरा दिवाना है सनम जानते हो तू कुछ ना कहिंगे हूँ मुहबत की कसम मुहबत की कसम दिल तेरा दिवाना है सनम जानते हो तू कुछ ना कहिंगे हूँ मुहबत की कसम मुहबत की कसम मुहबत की कसम मुहबत की कि लू कहिंग प्यार के यल में ये हल्च पर जबेंगे ले जाएगा दिल जिखर रहा में खो जाएंगे आज तो मंदिल कहां है हमें क्या ख़बर कुछ रहता तर कुछ मसंता तर ओ दिल तेरा दिवाना है सनौ जानते हो तू कुछ न कहेंगे हूं मोहबत की कसम मोहबत की कसम मोहबत की कसम मोहबत की कुछ जाएंगे जानते हो जाएंगे प्यार की संह्याई जाने लगरे प्यार की ना डाले दिल मेरा मजबूर है जीवन में एक बार खुद हो जाता है प्यार दे तेरा दिवाना है सनम जानते हो तू मुछ न कहेंगे हम ओ जानते हो तुम कुछ ना कहेंगे हम मुहबबत की कजम क्या कीजे कोई अनुद हो गया दिल में हमारे हस्तों वागया हद के किसी ने देखा एक बार हद के किसी ने देखा एक बार है दिल की मुरादे कोई पागया सासो में मिठिया खोता पे मिठारा दिल तेरा दीवाना है सनु जानते हो तुम कुछ ना कहेंगे हम मुहबबत की कसम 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 आज का ये सूपर फिल्मी ड्रुमाटिक रोमांटिक गाना जिसको हमने बनाया था प्लाटनम सॉंग अफ ते डे वो गाना था ख्वाब हो तुम या कोई हकीकत इस गाने को फिर से सुनाने का समय आ चुका है मैं और आप फिर से मिलकर के ये गाना सुनेंगे जरूर लेकिन उसके पहले इस वीडियो को आपको शेर करना है सारे गामा म्यूजिक चानल को सब्सक्राइब करना है बीचे कॉमेंट सेक्शन में मुझे आपको आपकी पसंद लिख करके बताना है तभी तो मैं आपकी पसंद के गानों को बनाओंगी प्लाटनम सॉंग अफ दिले तो चलिए फिलाल मिलकर के सुनते हैं यही गाना ख्वाब हो तुम या कोई हकीकत मेरे साहरे गामा कारवा से और करीब आजाओ सुबह पे जिस तरह शाम का हो गुमा जुलफों में एक चेहरा कुछ जाहिर कुछ निहा खाब हो तुम या कोई हकीकत कौन हो तुम बतलाओ ओ तेर से कितनी दूर खड़ी हो और खरीबा जाओ खाब हो तुम या कोई हकीकत कौन हो तुम बतलाओ ओ देशेशनी दूर खड़ी हो और खड़ी वा जाओ दड़कनों ने सुनी एक सदा पाऊगी दड़कनों ने सुनी एक सदा पाऊगी और दिल पे लहराई आचल की ढावजी और दिल पे लहराई आचल की ढावजी आभो तुम या कोई हकीतत कौन हो तुम बतलाओ ओ देर से कितनी दूर खड़ी हो और खरीबा जाओ पाप तुम या कोई हकीतत कौन हो तुम बतलाओ ओ देर से कितनी दूर खड़ी हो और खरीबा जाओ मिल ही जाती हो तुम मुझको हर मोड पे चल देती हो कितने अफसाने छोड़ के चल देती हो कितने अफसाने छोड़ के आभो तुम या कोई हकीतत कौन हो तुम बतलाओ ओ तेर से कितनी दूर खड़ी हो और खरीबा जाओ पाभो तुम या कोई हकीतत कौन हो तुम बतलाओ ओ देर से कितनी दूर खड़ी हो और खरीबा जाओ फिर पुकारो मुझे फिर मेरा नाम लो फिर पुकारो मुझे फिर मेरा नाम लो गिरता हूं फिर अपनी बाहों में खाम लो अभो तुम या कोई हकीतत कौन हो तुम बतलाओ ओ तेर से कितनी दूर खड़ी हो और खरीबा जाओ अभो तुम या कोई हकीतत कौन हो तुम बतलाओ ओ तेर से कितनी दूर खड़ी हो और खरीबा जाओ तुम या कोई हकीतत कौन हो तुम बतलाओ ओ तेर से कितनी दूर खड़ी हो और खरीबा जाओ फुम याओ लुम